फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, Mahesh Kumar barnwal जी की जो ज्योग्राफी की बुक है उसको हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। अभी जो है इस वाले वीडियो में हम चैप्टर फाइव के सेकंड पार्ट को देखेंगे। जो कुछ रह गया था चैप्टर फाइव का उसको इसके अंदर हम लोग कवर अप करेंगे। सो आप लोग अगर पहली बार चैनल पर आए हैं और Mahesh Kumar barnwal जी की बुक को आप कंप्लीट करना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें। सो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के अपने इस सेशन को। नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, ये जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये घटना चक्र की पूर्वावलोकन की बुक्स हैं। ये आपका economics, history, polity, geography, environment और साइंस, ठीक है। तो ये जो छः बुक्स हैं, इन छः की छः बुक्स को हम इस चैनल पर कवर अप करेंगे। और ये मेरा आप लोगों से प्रॉमिस है कि चौदह मई को जो आपका पेपर है उससे पहले तक ये सारी बुक्स कंप्लीट करा दी जाएंगी। सो अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हैं तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करना है और हर एक वीडियो को कंप्लीट देखना है। इस बात की बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि वीडियो का लेंथ क्या है। चौदह मई से पहले आपका सब कुछ यहाँ पर कवर अप हो जाएगा। घटना चक्र से जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे कवर अप हो जाएंगे, ठीक है। सो चैनल को सब्सक्राइब करके तुरंत जो है नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस करिए ताकि अपकमिंग हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। बेसिस पर करंट अफेयर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। ये current affairs free of cost है, बिल्कुल भी आपको कोई पेमेंट करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए और यहाँ पर इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए Telegram पे, और जितने क्वेश्चंस यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे मिले हर एक क्वेश्चन को लगाइए, देखिए आपको आता है कि नहीं आता है, ठीक है। और उन क्वेश्चंस को एकदम से आप मगअप कर लीजिए बढ़िया से, ताकि एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चंस आए तो आप एटलीस्ट ऐसा ना हो कि आप भूल जाएं वो, ठीक है। आपको याद होना बे-, बेहद ज़रूरी है। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस कराए जाए उन हर एक क्वेश्चन को जो है आप अच्छे से पढ़िए, उस क्वेश्चन को याद कर लीजिए। इसके लिए आपको सिंपली Telegram Channel के हमारे ज्वाइन करना है उसको, और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में लिंक दिया हुआ है उसका। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करेंगे चैप्टर फाइव के सेकंड पार्ट की। अब सेकंड पार्ट में हम क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वलय यानी कि फोल्ड्स का। सो फोल्ड्स क्या कुछ होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, ये सब हम इसके अंदर कवर अप करने वाले हैं। सो सबसे पहले बात करते हैं वलय, एग्जैक्टली होते क्या हैं ये फोल्ड्स। तो सामान्य तल पर अगर हम देखें तो क्षैतिज रूप से काम कर रहे संपीड़न बलों के कारण चट्टानों की जो परतें होती हैं उनके मुड़ने की क्रिया को क्या बोला जाता है, वलयन या फिर वलय कहा जाता है। यानी कि जो सामान्य तल है, जो नॉर्मल प्लेन जो हम देखते हैं, जैसे अगर आप हिमालय की बात करें तो हिमालय की जो पर्वत है वहाँ पर क्या है, बहुत सारे फोल्ड्स पड़े हुए, मतलब इस तरीके से पर्वतें हैं, ठीक है। तो ये जो पर्वत है ये इस तरीके से कैसे बने, ये इसलिए बने क्योंकि क्षैतिज रूप से जो बल काम कर रहा है, संपीड़न बल यानी कि कंप्रेशन का फोर्स, कंप्रेशन का फोर्स इस तरीके से लग रहा है और बीच में जो कुछ है ये ऊपर और बढ़ता चला गया और जहाँ फोर्स कम हुआ वहाँ नीचे होता चला गया। तो इस तरीके से ये फोल्ड्स जो है वो बनते चले गए। चलिए अब यहाँ पर हम बात करें कि वलयन के जो प्रकार हैं वो क्या होते हैं। सबसे पहले है आपका सिमेट्रिकल फोल्ड्स यानी कि जो सम्मत फोल्ड वलन है इसके बारे में।
इसमें क्या होता है कि वलन की दोनों भुजाओं का झुकाव समान होता है। पहली चीज़ ये नोट डाउन करने वाली है कि दोनों भुजाओं का झुकाव कैसा होता है, समान। इसे सरल वलन या फिर सिंपल फोल्ड भी कहा जाता है। जब दबाव शक्ति की तीव्रता कम और दोनों दिशाओं में समान हो, मतलब दोनों तरफ से समान तीव्रता का बल काम कर रहा हो, दबाव शक्ति काम कर रही हो और एक समान हो, ठीक है, तो इस प्रकार के वलन का निर्माण होता है। इसका एग्जाम्पल आपको ज़रूर यहाँ पर याद रखना चाहिए कि स्विट्ज़रलैंड का जो जुरा पर्वत है, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड का जो जुरा पर्वत है वो खुला वलन होता है, या फिर ये जो नॉर्मल फोल्ड्स है उसका एक एग्जाम्पल है स्विट्ज़रलैंड का जुरा पर्वत। इसके बाद अगला आता है आपका असममित वलन यानी कि असिमेट्रिकल फोल्ड। इसमें वलन की दोनों भुजाओं की लंबाई और ढाल कैसे होते हैं, असमान होते हैं। कम झुकाव वाली भुजा अपेक्षाकृत लंबी होती है और जिसमें झुकाव ज़्यादा होता है वो भुजा कैसी होती है, छोटी होती है। जैसे ब्रिटेन का दक्षिण पेनाइन पर्वत। तो ये भी यहाँ से आपको पता चलता रहेगा कि ये माउंटेन्स एग्जैक्टली हैं कहाँ के, ठीक है। अगर हम पेनाइन पर्वत की बात करें तो कहाँ का है, ब्रिटेन का। जूरा पर्वत की बात करें तो कहाँ का है, स्विट्जरलैंड का। और ये भी आपको पता चल रहा है कि ये सिमेट्रिकल फोल्ड क्या होते हैं और सिमेट्रिकल फोल्ड क्या होते हैं। तो एक एक चीज़ को यहाँ पर आप लोग देखते जाइएगा। अच्छा, अगर आप चाहें इसका पीडीएफ लेना तो इसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर उसको ज़रूर ज्वाइन करें। इसके बाद अगला है आपका एक दिग्नत फोल्ड यानी कि मोनोक्लिनल फोल्ड। अब ये जो मोनोक्लिनल फोल्ड है इसमें क्या होता है, इसमें वलन की एक भुजा बिल्कुल खड़ी एवं क्षैतिज तल के लंबवत होती है, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ठीक है। तो आपसे कई बार exam में ये भी पूछा गया है कि ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कौन से देश की है, तो आपको ये याद रखना है कि कहाँ की है, ऑस्ट्रेलिया की है, ठीक है। और मोनोक्लिनल फोल्ड के बारे में अगर पूछा जाए क्या होता है, तो इसमें एक भुजा बिल्कुल खड़ी होती है और क्षैतिज तल के लंबवत होती है, ठीक है। ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें ओवर फोल्ड यानी कि अधिवलन की। अब ये ओवरफोल्ड या अधिवलन क्या है, इसमें वलन यानी कि फोल्ड की एक भुजा बिल्कुल खड़ी न रहकर कुछ आगे की ओर निकली हुई रहती है एवं तीव्र ढाल स्टीप स्लोप बनाती है, जबकि दूसरी भुजा जो है वो अपेक्षाकृत लंबी होती है और कम झुकी होने के कारण धीमे ढाल जो है वो बनाती है। इसका निर्माण तब होता है जब दबाव शक्ति एक दिशा में अधिक तीव्र होती है और इसका एग्जाम्पल है आपका हिमालय पर्वत का जो पीर पांजाल श्रेणी है, पीर पांजाल रेंजेस है, वो इसका एग्जाम्पल है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो अगला है यहाँ पर आइसोक्लिनल फोल्ड यानी कि समनत फोल्ड। इसमें क्या होता है, समनत वलन में वलन की दोनों भुजाएं एक दूसरे के समानांतर लेकिन क्षैतिज दिशा में नहीं होती हैं।
इस वलन में आगे का भाग लटका हुआ प्रतीत होता है। ऐसे वलन में संपीड़न की तीव्रता स्पष्ट दिखाई देती है। एग्जाम्पल क्या है? पाकिस्तान का जो कालचित्ता है वो इसका एग्जाम्पल है। इसके बाद आगे हम बात करें तो अगला है आपका परिवलन या फिर रिकम्बेंट फोल्ड। अब ये जो रिकम्बेंट फोल्ड है इसमें क्या होता है कि इसमें वलन की जो दोनों भुजाएं हैं ये एक दूसरे के समानांतर और क्षैतिज दिशा में होती हैं। इसे दोहरा मोड़ यानी कि डबल फोल्ड भी कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल क्या है? ब्रिटेन का कैरिक कैसल पर्वत। ये भी यहाँ पर याद रखिएगा, ये कैरिक कैसल पर्वत कहाँ का है? ब्रिटेन का है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं अगले एग्जाम्पल की फोल्ड की। तो ये है आपका ओवर थ्रस्ट और ओवर टर्न्ड फोल्ड यानी कि अधिक्षिप्त या फिर प्रतिवलन। जब अत्यधिक संपीड़न बल के कारण वलन की एक भुजा टूटकर दूसरे पर उलट जाती है तो उसे क्या बोला जाता है? परिवलन यानी कि ओवरटर्न्ड बोला जाता है। जिस तल पर भुजा का विस्थापन होता है उसे क्या बोलते हैं? व्युत्क्रम भ्रंश तल यानी कि रिवर्स फॉल्ट प्लेन कहा जाता है। वहीं जब परिवलित वलन में अत्यधिक संपीड़न के कारण वलन के नीचे की भुजा ऊपरी भुजा यानी कि जो अपर फोल्ड है उसके ऊपर विस्थापित हो जाती है तब उसको क्या बोला जाता है? प्रतिवलित फोल्ड कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है फोल्ड का प्रकार, वो है आपका फैन फोल्ड या फिर पंखाकार वलन। विभिन्न स्थानों पर संपीड़न की भिन्नता के कारण कभी-कभी एक वृहत अपनति में कई छोटी-छोटी अपनतियां और अभिनतियां मिलती हैं, यानी कि एंटी, एंटी क्लाइनिक, एंटीक्लाइन और सिंक्लाइन दोनों मिलती हैं। ऐसी आकृति को संपनति यानी कि एंटीक्लिनोरियम कहा जाता है, जिसके अंदर आपको एंटीक्लाइन भी दिखेंगे और सिंक्लाइन भी दिखाई पड़ेंगे। और इसी प्रकार या फिर इसी तरह जब असामान्य संपीड़न के कारण एक वृहत अभिनति के अंतर्गत कई छोटी-छोटी अपनतियां या अभिनतियां बन जाती हैं तो उस वृहत अभिनति को क्या बोला जाता है? समभिन्नति यानी कि सिंक, सिंक्लोनियम कहा हो जाता है। ठीक है, और इन दोनों स्थलाकृतियों को पंखाकार वलन भी कहते हैं। इसके बाद अगला टॉपिक यहाँ पर आता है हमारा, वो है आपका भ्रंश। कि भ्रंश क्या होते हैं, फॉल्ट। अभी तक हमने क्या देखा, फोल्ड देखा जहां पर मुड़ रही हैं चट्टानें। अब फॉल्ट यानी कि जो अलग-अलग हो जाएंगी, फॉल्ट पड़ जाए, दरारें पड़ जाएं या फिर भ्रंशन हो जाए। ठीक है, अब भ्रंशन की उत्पत्ति कब होगी? जब क्षैतिज संचलन के दोनों बल, संपीड़न और तनाव बल, इन दोनों से होती है, लेकिन तनाव बल अधिक इसके अंदर महत्वपूर्ण है। अधिकतर भ्रंश इसी के कारण उत्पन्न हुए हैं। अब जैसे हमने अभी देखा था कि फोल्ड्स के टाइप्स क्या-क्या हैं, इसी तरीके से अब भ्रंश के जो टाइप है यानी कि टाइप ऑफ फोल्ड्स की बात करेंगे। पहला है इसमें नॉर्मल फॉल्ट। इसका निर्माण तनाव बल के कारण होता है और इसमें दरार जो होती है उसके दोनों ओर के भूखंड एक दूसरे के विपरीत दिशा में स्थापित हो जाते हैं, विस्थापित हो जाते हैं। मतलब एक इधर चला जाएगा और एक इधर चला जाएगा भूखंड, जिससे सामान्य भ्रंश का निर्माण होता है। सामान्य भ्रंश से भूपटल में क्या होता है, प्रसार होता है। ऑब्वियसली बात है, जब स्थलखंड इधर उधर सरक गए तो बीच में क्या हो गया, ये पूरा विस्तार हो गया। पहले यहाँ तक था, अब क्या हो गया, यहाँ तक फैल गया, विस्तार हो रहा है। इसके बाद आता है आपका रिवर्स फॉल्ट। इसमें क्या होता है, इसमें जो भ्रंश है वो संपीड़न के कारण निर्मित होते हैं, यानी कि कंप्रेशन के कारण इसके अंदर फोल्ड पड़ते हैं। अब इसमें क्या होता है कि दबाव के कारण दरार के दोनों ओर के भूखंड एक दूसरे की ओर विस्थापित होते हैं तथा एक दूसरे के ऊपर आरूढ़ हो जाते हैं, यानी कि एक अगर फोल्ड ऐसा है दूसरा फोल्ड क्या हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, इसके ऊपर आ जाएगा, ठीक है, आरूढ़ हो जाएगा। इसमें सतह का फैलाव पहले की तुलना में क्या होगा, घट जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। जब रिवर्स फॉल्ट होगा तो रिवर्स फॉल्ट में क्या होगा कि पहले अगर इस तरीके से पूरा समतल था, अब क्या हुआ, जब इसमें फोर्स पड़ा तो यहाँ वाला तल जो था वो इसके ऊपर आ गया, ठीक है। अब कितना रह गया, इतना सा रह गया, तो यहाँ पर क्या हुआ, प्रसार इसका कम हो गया, मतलब फैलाव जो था वो सिकुड़ गया। और इसे जो होता है आरूढ़ भ्रंश या फिर थ्रस्ट फॉल्ट भी कहा जाता है। उपर्युक्त दोनों भ्रंशों के कगारों का निर्माण होता है इसमें, और जिसके सहारे लटकी, जो लटकती घाटी है एवं जलप्रपात है, इनका भी विकास होता है। इसका एग्जाम्पल है आपका वेस्टर्न घाट कगार और जो विंध्यान कगार है, ठीक है, वो इसी का पूरा एग्जाम्पल है। इसके बाद ये है आपका स्टीप फॉल्ट या फिर सोपानी भ्रंश। अब ये क्या होता है, जब किसी क्षेत्र में एक दूसरे के समानांतर अनेक भ्रंश होते हैं, मतलब पहली चीज़ क्या है कि जो फॉल्ट्स होंगे वो पैरेलल होंगे एक दूसरे के। दूसरी चीज़ क्या है कि सभी भ्रंश तलों की ढाल जो होगी वो एक ही दिशा में होगी, सेम डायरेक्शन में ढाल होगी, तो इसे क्या बोला जाएगा, सोपानी भ्रंश या फिर स्टीप फॉल्ट बोला जाएगा। यूरोप की जो राइन घाटी है वो सोपानी भ्रंशों पर ही स्थित है, इसको याद रखना आप। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं पार्श्वीय भ्रंश की। अब ये जो पार्श्वीय भ्रंश है या फिर ट्रांसकरेंट फॉल्ट है, जब स्थल पर दो विपरीत दिशाओं में दबाव पड़ता है तो दोनों ओर के भूखंड भ्रंश तल के सहारे धंसने या फिर ऊपर उठने के स्थान पर आगे आगे खिसकते हैं, और इस प्रकार के भ्रंश को क्या बोला जाता है, ट्रांस करंट फॉल्ट बोला जाता है या फिर ट्रांसकरेंट और स्ट्रीक स्लिप फॉल्ट बोला जाता है, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल कौन सा है, कैलिफोर्निया के सैन सैन एंड्रियास जो फॉल्ट है वो इसी का एक एग्जाम्पल है। हिमालय के गढ़वाल और उत्तरकाशी क्षेत्र में भी इस तरीके के फॉल्ट जो है वो देखे गए हैं।
इसके बाद आगे हम बात करें तो यहाँ पर बात होगी भ्रंशन द्वारा निर्मित जो प्रमुख स्थलाकृति है। अब मतलब फॉल्ट्स की वजह से जो अलग अलग लैंडफॉर्म्स बनती हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो जो फॉल्ट्स हैं इसके निर्माण के फलस्वरूप कई स्थलाकृतियाँ निर्मित होती हैं, जैसे कि भ्रंश कगार, भ्रंश घाटी, रैंप घाटी, भ्रंतोष्ट पर्वत और हॉस्ट पर्वत। तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसकी रिफ्ट वैली की या फिर भ्रंश घाटी की। ये क्या होती है? इसका निर्माण तब होता है जब दो भ्रंश यानी कि दो फॉल्ट लाइंस जो होती हैं उनके बीच की चट्टानी स्तंभ नीचे की ओर धंस जाती है। जब तनाव जनित बल के कारण दो भूखंडों का विपरीत दिशा में खिंचाव होता है, मतलब दोनों अलग-अलग दिशा में उनका खिंचाव होता है, तब इस प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। जब दो मतलब भूखंड है वो एक अलग डायरेक्शन में जा रहा है, दूसरा अलग डायरेक्शन में, तो बीच वाला जो पार्ट है वो नीचे की ओर धंस जाएगा और वहीं पर बनेगी क्या आपकी रिफ्ट वैली। ठीक है, इसके बाद इसके अंदर और क्या दिया है कि भ्रंश घाटियाँ जो होती हैं वो लंबी, सकरी और गहरी होती हैं। इन्हें जर्मन भाषा में ग्रेबन भी कहा जाता है। जॉर्डन की जो प्रसिद्ध भ्रंश घाटी है उसी में मृत सागर स्थित है, यानी कि डेथ वैली जो है वो वहीं पर स्थित है, जॉर्डन की भ्रंश घाटी में। ठीक है, इसके बाद जो समुद्र तल से लगभग 430 मीटर नीचे है, अफ्रीका में न्यासा, रुडोल्फ, टांगानिका, अल्बर्ट, एडवर्ड झीलें जो है वो भ्रंश घाटी में ही स्थित है, यानी कि रिफ्ट वैली में ही स्थित है। संयुक्त राज्य अमेरिका का जो कैलिफोर्निया वाला एरिया है उसमें स्थित मृत घाटी डेथ वैली भी भूभ्रंश घाटी है और जो समुद्र तल से लगभग छियासी मीटर नीचे है। स्कॉटलैंड की मध्यवर्ती घाटी, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की जो स्पेंसर घाटी है, भारत की नर्मदा है, ताप्ती है और उत्तरी दामोदर घाटी है, नदी घाटी है, वो भी जो है भ्रंश घाटियों का ही एक, एक प्रमुख एग्जाम्पल है। इसके बाद आगे बढ़े, नेक्स्ट हम बात करें इसकी रैंप वैली की। अब ये रैंप वैली क्या होती है? इसका निर्माण उस स्थिति में होता है जब दो भ्रंश रेखाएं यानी कि फॉल्ट लाइंस इनके बीच का स्तंभ यथास्थिति में ही रहे, परंतु संपीड़नात्मक यानी कि कंप्रेशन वाले फोर्स की वजह से किनारे के जो दोनों स्तंभ है वो ऊपर उठ जाएं। मतलब पहले वाले में हमने क्या देखा था, जो रिफ्ट वैली थी उसमें दो ये मान लीजिए इस तरीके से है, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है कि इसमें तनाव हुआ, तनाव होने की वजह से क्या हुआ, ये जो बीच वाली वो है ये पूरी की पूरी नीचे धंस गई और ये दोनों इधर उधर चले गए, ठीक है। यहाँ से बनी कि आपकी रिफ्ट वैली गहरी होती है और काफ़ी सक्रिय होती है, ये रिफ्ट वैली के एग्जाम्पल है। जबकि रैंप वैली में क्या हो रहा है, रैंप वैली में बीच का स्तंभ एज एज इट इज़ रहेगा और जो किनारे के दोनों स्तंभ हैं वो क्या होंगे, वो ऊपर उठ जाएंगे। मतलब ये वाला नीचे नहीं जा रहा है, ये वाले ऊपर की तरफ उठ जाएंगे, ठीक है। असम की जो ब्रह्मपुत्र घाटी है वो क्या है, रैंप वैली का ही एक एग्जाम्पल है। जब दो भ्रंशों यानी कि फॉल्ट्स के बीच का स्तंभ यथावत रहे और किनारे के स्तंभ नीचे धंस जाएं, तब क्या होता है? ब्लॉक पर्वत यानी कि ब्लॉक माउंटेन का निर्माण होता है, जो अभी हमने देखा था। भारत का सतपुड़ा पर्वत, जर्मनी का ब्लैक फॉरेस्ट, वास्चेज पर्वत, संयुक्त राज्य अमेरिका का वाचास रेंज व सिएरा नवेदा और पाकिस्तान का जो सॉल्ट रेंज ब्लॉक पर्वत के ही एग्जाम्पल हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये कई बार आपसे एग्जामिनेशन में सी एस सी से पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा है जो ब्लॉक माउंटेन्स का एक एग्जाम्पल है, तो आपको याद रखना है कि इंडिया का जो सतपुड़ा है, जर्मनी का है ब्लैक फॉरेस्ट और वॉसजेस। उसके अलावा यूएसए की बात करें तो वाचास रेंज जो है यहाँ की और सिएरा नेवादा, पाकिस्तान का जो है वो सॉल्ट रेंज ब्लॉक, ठीक है, ये सॉल्ट रेंज जो है वो भी ब्लॉक माउंटेन्स का ही एग्जाम्पल है। अब अगर हम बात करें सिएरा नेवादा की, तो इसके बारे में ये ज़रूर याद रखना है कि विश्व का सबसे विस्तृत ब्लॉक माउंटेन है ये। जब दो भ्रंशों के किनारों के स्तंभ यथावत रहें और बीच का स्तंभ ऊपर की ओर उठ जाए, तब क्या होता है? तब बनता है हॉस्ट, हॉस्ट माउंटेन। मतलब अभी जो हमने देखा था वो किसका एग्जाम्पल था? वो था आपका ब्लॉक माउंटेन्स का, ठीक है। अभी इस वाले में क्या हो रहा है कि जो भ्रंशों के किनारे के स्तंभ हैं वो यथावत रहे और बीच का स्तंभ जो है वो ऊपर उठे, तब क्या होगा? हॉस्ट। अभी ऊपर हमने क्या देखा था, बीच वाला स्तंभ ऐसा ही रहेगा और किनारे वाले ऊपर उठ जाएंगे, तब बनेगा आपका ब्लॉक माउंटेन। जर्मनी का जो हॉर्स्ट पर्वत है वो आपका इसी प्रकार का एक एग्जाम्पल है। वस्तुतः भ्रंश घाटी, रैंप घाटी, ब्लॉक माउंटेन्स, हॉर्स्ट पर्वत प्रायः एक से ही प्रतीत होते हैं, परंतु ये भू संचलन की दृष्टि से, मतलब लैंड किस तरीके से इधर उधर जा रही है उसकी दृष्टि से ये अलग-अलग परिस्थितियों के परिणाम हैं। सो दोस्तों, इसी के साथ इस वाले चैप्टर को यहीं पर एंड करते हैं। ये वाला चैप्टर यहीं पर एंड होता है। नेक्स्ट चैप्टर जो है उसको हम अगले वीडियो से कवर अप करना स्टार्ट करेंगे। सो अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए थे और आपको मतलब ये वाली बुक कवर अप करनी है तो चैनल के साथ तुरंत जुड़ जाइए ताकि हर एक वीडियो को आप यहाँ पर देख पाएँ। और Telegram Channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, डेली बेसिस पर वहाँ पर करंट अफेयर्स करवाया जा रहा है जो आपके uppcs के exam के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। सो अभी जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर रहेगा उसमें हम बात करेंगे, अ, प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत की, ठीक है। तो उसको देखने के लिए आप लोगों को चैनल ज्वाइन करना होगा, चैनल ज्वाइन करिए और नेक्स्ट वीडियो को देखिए ज़रूर। Thank you so much.